Hi guys, welcome to Study Couch. तो आज हम बात करेंगे लास्ट थ्री मंथ के यानी कि September 2021 से November 2021 तक के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के एमसीक्यूज हैं उन सब के बारे में। और इसके रिगार्डिंग जो पीडीएफ है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to Study Couch. Okay, so let's start. तो हम फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे माउंट हैरियट के बारे में बोला गया है कि रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा डिसीजन लिया गया है कि जो माउंट हैरियट है उसका नाम बदल के माउंट मणिपुर रखा जाएगा। तो ये जो माउंट हैरियट है किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी में लोकेटेड है? तो रिसेंटली इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे एक डिसीजन लिया गया है कि जो मणिपुर के फ्रीडम फाइटर्स थे उनको एक ट्रिब्यूट देने के लिए जो माउंट हैरियट है उसका नाम बदलकर माउंट मणिपुर किया जाएगा। ये माउंट हैरियट जो है एक आइलैंड पीक है जो कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में लोकेटेड है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कॉप 26 के बारे में। कॉप 26 यानी कि यूनाइटेड नेशंस की क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस जो है, जो कि 2021 में 31 October से 13 November 2021 तक हुई थी। तो ये किस सिटी के द्वारा इसको होस्ट किया गया था? तो यूनाइटेड नेशंस की कॉप की ये ट्वेंटी सिक्स्थ मीटिंग थी जिसको कि यूनाइटेड किंगडम के स्कॉटलैंड की ग्लासगो सिटी में किया गया था। ग्लासगो सिटी के द्वारा इसको होस्ट किया गया था और इस कॉन्फ्रेंस के जो प्रेसिडेंट थे वो थे मिस्टर आलोक शर्मा, जो कि यूनाइटेड किंगडम के कैबिनेट मिनिस्टर थे। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि रिसेंटली ये इंफॉर्मेशन अभी आई है कि आईफिल टावर के साइज का एक एस्टेरॉयड जो है दिसंबर 2021 में अर्थ के काफी समीप होगा। तो ये जो एस्टेरॉयड है इसका नाम क्या है? तो रिसेंटली नासा के द्वारा बोला गया है कि 11 दिसंबर 2021 को एक एस्टेरॉयड जिसका नाम 4660 नीरियस है वो अर्थ के काफी पास तक आएगा, लेकिन अर्थ को कभी वो हिट नहीं करेगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि रिसेंटली एक इंडियन वुमन है जिनके द्वारा पैरालंपिक्स में दो मेडल जीते गए हैं, तो वो फर्स्ट इंडियन वुमन बनी है जिनके द्वारा दो मेडल पैरालंपिक में जीते गए हैं, तो वो कौन है? तो रिसेंटली अवानी लेखारन जो है या लेखरन जो है उनके द्वारा थर्ड September 2021 को पैरालंपिक्स में दो मेडल जीते गए थे, जिसमें से एक गोल्ड मेडल और एक ब्रॉन्ज मेडल है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन का बात करें तो यहाँ पे बेसिकली पूछा गया कि बी आर ओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो है उसके द्वारा ऑल वेदर कंडीशंस के लिए एप्लीकेबल एक टनल बनाया गया है जिसका नाम नेचिफू टनल है। ये टनल जो है अभी कंस्ट्रक्ट हो भी रहा है, तो इसको किस स्टेट में कंस्ट्रक्ट किया गया? तो रिसेंटली 500 मीटर लंबा एक टनल जिसका नाम नेचिफू टनल है, इसको बी आर ओ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा नेचिफू पास के नेचिपू पास जो है उस पे बनाया गया है, जो कि अरुणाचल प्रदेश में। यहाँ पे बेसिकली जो इंडिया की मिलिट्री है, मिलिट्री के कॉन्वॉय जो है उन सबको इजीली इंडिया चाइना के बॉर्डर पे पहुंचाया जा सके कम टाइम में, इस वजह से इस टनल को बी आर ओ के द्वारा बनाया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया न्यू डेवलपमेंट BANK जो है, जो बेसिकली ब्रिक्स कंट्रीज जो हैं, ब्रिक्स नेशंस जो हैं, उन सब के द्वारा इस BANK को सेटअप किया गया है। तो हाल ही में इसके मेंबर्स में तीन नई कंट्रीज को ऐड किया गया, तो वो तीन कंट्रीज कौन है? 2 September 2021 को एनडीबी या न्यू डेवलपमेंट BANK जो है उसके तीन मेंबर्स के रूप में यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात, उरुग्वे और बांग्लादेश को नए मेंबर्स के रूप में यहाँ पे एडमिट किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि डॉक्टर कमल रानादीप जो थे अभी रिसेंटली उनकी 104th birth anniversary थी और उसको डेडिकेट करते हुए गूगल के द्वारा उनके लिए एक डूडल बनाया गया था, तो वो किस प्रोफेशन से रिलेटेड थे? तो रिसेंटली 8 नवंबर 2021 को जो डॉक्टर कमल रानादीप थे उनकी 104th birth anniversary थी और उसको डेडिकेट करते हुए ही गूगल के द्वारा उनके लिए एक डूडल बनाया गया था। तो डॉक्टर कमल रानादीप जो थे वो इंडिया के एक सेल बायोलॉजिस्ट थे। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि वर्ल्ड का जो फर्स्ट ऑल सिविल मिशन जो है या फिर ऑल सिविलियन मिशन जो है उसको रिसेंटली लॉन्च किया गया है, उस मिशन का नाम यहाँ पे पूछा गया है। तो रिसेंटली 15 September 2021 को वर्ल्ड का जो फर्स्ट ऑल सिविल मिशन है उसको लॉन्च किया गया था, जिस मिशन का नाम इंस्पिरेशन 4 रखा गया था। इसको स्पेस एक्स का जो रॉकेट है फाल्कन 9 उसकी हेल्प से लॉन्च किया गया था, जिसको बेसिकली नासा का जो एक स्पेस सेंटर है जो कि कैनेडी स्पेस सेंटर है जो बेसिकली यूएस के फ्लोरिडा में लोकेटेड है, वहां से इसको लॉन्च किया गया था, जिसमें टोटल 4 लोगों को स्पेस में भेजा गया, जिनमें से कोई भी साइंटिस्ट या एस्ट्रोनॉट जो है वो नहीं है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि इंडिया का जो फर्स्ट इमरजेंसी लैंडिंग फैसिलिटी है उसको रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है। रिसेंटली एक नेशनल हाईवे की स्ट्रेच है जिसका नाम है 925A, उस स्ट्रेच पे इंडिया का जो फर्स्ट इमरजेंसी लैंडिंग फैसिलिटी है उसको इनॉग्रेट किया गया है। तो ये किस स्टेट में लोकेटेड है? तो recently union defence minister mister Rajnath Singh और यूनियन हाईवेज मिनिस्टर नितिन गडकरी के द्वारा 9 September 2021 को जो इंडिया का फर्स्ट इमरजेंसी लैंडिंग फैसिलिटी है उसको इनॉग्रेट किया गया था, जिसको बेसिकली सट्टा गंधाव स्ट्रेच जो है नेशनल हाईवे 925A की उस पे इनॉग्रेट किया गया था, जो कि राजस्थान के बाड़मेर में लोकेटेड है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्लांट अभी रिसेंटली ऑपरेशन में आया है, स्टार्ट किया गया, जिससे कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको डायरेक्टली जो हमारी एयर है वहां से कैप्चर किया जा सकेगा। तो इसको किस कंट्री के द्वारा ऑपरेट किया जा रहा है? तो वर्ल्ड का एक लार्जेस्ट प्लांट डिजाइन किया गया है जिससे कि जो एयर में CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसको डायरेक्टली कैप्चर किया जा सके और इसके ऑपरेशंस जो हैं वो स्टार्ट किए गए हैं आइसलैंड के द्वारा। और इस प्लांट का नाम है ऑर्का प्लांट। ऑर्का जिसका मतलब जो है वो एनर्जी होता है और ऑर्का बेसिकली एक आइसलैंडिक वर्ड है। और इस प्लांट के द्वारा जिसका नाम ऑर्का प्लांट है 4000 टन, ठीक है, 4000 टन CO2 जो है पर ईयर कैप्चर किया जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि रेबेका ग्रिन्सपेन जो है उनके द्वारा रिसेंटली यूनाइटेड नेशंस की एक बॉडी की सेक्रेटरी जनरल के रूप में चार्ज लिया गया है और वो फर्स्ट वुमन सेक्रेटरी जनरल बनी है उस यूनाइटेड नेशंस की बॉडी की। तो रिसेंटली रेबेका ग्रिन्सपेन जो है, जो कि कोस्टारिका की एक इकोनॉमिस्ट है, उनके द्वारा यूनाइटेड नेशंस का ट्रेड एंड डेवलपमेंट बॉडी जो है, जिसको कि हम UNCTAD भी बोलते हैं, उसकी सेक्रेटरी जनरल के रूप में चार्ज लिया गया है और वो फर्स्ट वुमन सेक्रेटरी जनरल बनी है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे एक पैक्ट के बारे में पूछा गया। बेसिकली ये एक डिफेंस पैक्ट है जो कि तीन कंट्रीज यूएस, यूके और ऑस्ट्रेलिया के बीच में साइन किया गया है। तो इस पैक्ट का नाम यहाँ पे पूछा गया है। तो हुआ क्या था कि 15 September 2021 को जो यूएसए के प्रेसिडेंट है मिस्टर जो बाइडेन, उनके द्वारा एक नया डिफेंस पैक्ट अनाउंस किया गया था जो कि तीन कंट्रीज यूएस, यूके और ऑस्ट्रेलिया के बीच में साइन होगा। इस पैक्ट का नाम या इस एग्रीमेंट का नाम जो था वो था AUKUS, ऑकस के नाम से इसको जाना जाता है, जिसमें कि जो भी मिलिट्री से रिगार्डिंग एडवांस टेक्नोलॉजीज हैं या फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो भी एक्सपर्टीज हैं, इन तीनों कंट्रीज के बीच में शेयर की जाएंगी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि इंडिया की जो शेफाली जुनेजा है उनको रिसेंटली यूनाइटेड नेशंस की एजेंसी की सिक्योरिटी कमेटी के चेयरपर्सन के रूप में इलेक्ट किया गया है और वो फर्स्ट वुमन चेयरपर्सन बनी है उस यूनाइटेड नेशंस की एजेंसी की सिक्योरिटी कमेटी की। तो रिसेंटली क्या हुआ था कि इंडिया की जो शेफाली जुनेजा है उनको यहाँ पे ICAO, जिसको कि इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं, उसकी एक कमेटी है जिसका नाम है एविएशन सिक्योरिटी कमेटी, उसकी चेयरपर्सन के रूप में इलेक्ट किया गया है। और इंडिया के पास में ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी अभी आई है 12 साल के गैप के बाद में आई, इससे 12 साल पहले इंडिया के पास में ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी और अभी रिसेंटली ये रिस्पॉन्सिबिलिटी वापस से आई है।
तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया 2021 के एमी अवार्ड्स में किस टीवी सीरीज को आउटस्टैंडिंग ड्रामा सीरीज की कैटेगरी में अवार्ड दिया गया है। तो एक टीवी सीरीज है जिसका नाम है द क्राउन, उसको टोटल 11 नॉमिनेशंस मिले गए थे इस एमी 2021 के अवार्ड्स में, जिसमें से टोटल 7 अवार्ड्स जो हैं इस टीवी सीरीज के द्वारा जिसका नाम द क्राउन है जीते गए हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि एडन बीच जो है जिसको रिसेंटली ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन दिया गया है तो ये किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी में लोकेटेड है। तो जैसे कि आप सभी लोगों को पता होगा कि 2020 में 6 October को इंडिया के टोटल 8 बीचेस जो हैं उन सबको ब्लू फ्लैग का सर्टिफिकेशन दिया गया था और उसके बाद 2021 में अभी रिसेंटली ब्लू फ्लैग का सर्टिफिकेशन 2 और बीचेस को दिया गया है, जिसमें से एक बीच तमिलनाडु का कोवालम बीच है, दूसरा है पुडुचेरी का एडन बीच। तो ये जो एडन बीच है ये बेसिकली पुडुचेरी में लोकेटेड है। तो अब टोटल इंडिया में 10 बीच ऐसे हैं जिनको कि ब्लू फ्लैग का सर्टिफिकेशन दिया जा चुका है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि किस कंपनी के द्वारा, कौन सी कंपनी जो है वो इंडिया की फर्स्ट प्राइवेट कंपनी बनेगी जिसके द्वारा जो मिलिट्री के एयरक्राफ्ट हैं उन सबको मैन्युफैक्चर किया जाएगा। तो 24 September 2021 को इंडिया की साइड से एक 20,000 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया था with Airbus defence and space of Spain, जिससे कि जो मिलिट्री ट्रांसपोर्ट के एयरक्राफ्ट हैं जिसका नाम है 56 C 295 उसको यहाँ पे प्रोक्योर किया जाएगा। और इस प्रोजेक्ट के अंदर यहाँ पे जो इंडिया की टाटा एडवांस सिस्टम है या फिर टाटा की जो कंपनी है उन सब के द्वारा जो एयरक्राफ्ट हैं उन सबको मैन्युफैक्चर किया जाएगा, जो कि एक प्राइवेट कंपनी है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि नॉर्थ अमेरिका की एक कंट्री में, नॉर्थ अमेरिका जो कॉन्टिनेंट है, महाद्वीप जो है, उसकी एक कंट्री में अभी रिसेंटली ओल्डेस्ट ह्यूमन फुटप्रिंट्स पाए गए हैं। तो वो किस कंट्री में डिस्कवर किए गए हैं? तो रिसेंटली October 2021 में जो ओल्डेस्ट ह्यूमन फुटप्रिंट्स हैं वो नॉर्थ अमेरिका की एक कंट्री जिसका नाम है न्यू मैक्सिको, वहां पे कुछ आर्कियोलॉजिस्ट के द्वारा डिस्कवर किए गए हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पर पूछा गया इंडिया के जो सीनियर सिटीजन्स हैं उन सब के लिए एक हेल्पलाइन नंबर लॉन्च किया गया जो कि एक टोल फ्री हेल्पलाइन नंबर है और ये फर्स्ट टाइप का इस टाइप की जो चीज है वो पहली बार इंडिया में किया गया। तो ये जो टोल फ्री नंबर है ये क्या है? ये है 14567। तो यहाँ पे जो भी मतलब कि सीनियर सिटीजन्स हैं वो सब फ्री इंफॉर्मेशन या गाइडेंस जो है पेंशन, लीगल इश्यूज के रिगार्डिंग जो है, या फिर अब्यूज कोई भी हो रहा है, इमोशनल सपोर्ट अगर उनको चाहिए, उस टाइप की जो भी इंफॉर्मेशन है उन सबको दी जा सकती है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा स्टेट जो है फर्स्ट इंडिया का सॉरी इंडिया का फर्स्ट स्टेट बना है जिसके द्वारा जो सिनेमन है उसकी कल्टीवेशन को ऑर्गेनाइज तरीके से स्टार्ट किया गया है। तो अभी रिसेंटली हिमाचल प्रदेश के द्वारा जो सिनेमन का कल्टीवेशन है उसको ऑर्गेनाइज तरीके से स्टार्ट किया गया। इसका कल्टीवेशन जो है उसको बेसिकली सी एस I R का एक इंस्टीट्यूट है जिसको कि institute of Himalayan bio resource technology के नाम से जाना जाता है, उसके पायलट पायलट प्रोजेक्ट के रूप में स्टार्ट किया गया है हिमाचल प्रदेश में। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि जो नोबेल प्राइज है जो कि लिटरेचर या साहित्य के फील्ड में दिया जाता है वो 2021 में किन को दिया गया था। एक नोवेलिस्ट है जिनका नाम है अब्दुल रज्जाक गुरना, उनको 2021 में लिटरेचर के फील्ड में जो नोबेल प्राइज है वो दिया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया वर्ल्ड का लार्जेस्ट खादी का नेशनल फ्लैग जो है उसको रिसेंटली किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी में इनॉग्रेट किया गया है। तो सेकेंड October 2021 को जिस दिन महात्मा गांधी जी की 152nd birth anniversary थी उस दिन लद्दाख की यूनियन टेरिटरी के लेह में जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट नेशनल फ्लैग है जिसको खादी से बनाया गया था उसको इनॉग्रेट किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया जो बेंजामिन लिस्ट और डेविड डब्ल्यू सी मैकमिलन है उनको 2021 में नोबेल प्राइज दिया गया है। तो उनको किस फील्ड में नोबेल प्राइज दिया गया? तो रिसेंटली 2021 के नोबेल प्राइज दिए गए थे जिसमें केमिस्ट्री के फील्ड में जो नोबेल प्राइज दिया गया तो जॉइंटली दो लोगों को, बेंजामिन लिस्ट और डेविड डब्ल्यू सी मैकमिलन को दिया गया था। बेंजामिन लिस्ट जो कि जर्मनी से है और एक स्कॉटिश बॉर्न है जो डेविड मैकमिलन है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि डॉक्टर अब्दुल कादिर खान जो है, जो कि अब जिनकी अभी रिसेंटली डेथ हो गई थी, उनको किस कंट्री की न्यूक्लियर प्रोग्राम के फादर के नाम से जाना जाता है। तो 10 October 2021 को काफी बीमार रहने के बाद डॉक्टर अब्दुल कादिर खान जो है उनकी डेथ हो गई थी 85 की एज में, और उनको बेसिकली पाकिस्तान के जो न्यूक्लियर प्रोग्राम उसके फादर के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि अभी रिसेंटली किस कंट्री के द्वारा वर्ल्ड की जो फर्स्ट ऑटोमेटेड और ड्राइवरलेस ट्रेन है उसको दिखाया गया है, उसको अनवील किया गया। तो रिसेंटली जर्मन रेल ऑपरेटर जो हैं उन सब के द्वारा 11 October 2021 को जो वर्ल्ड की फर्स्ट ऑटोमेटेड ड्राइवरलेस ट्रेन है उसको जर्मनी के हैमबर्ग सिटी में इनॉग्रेट किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि आईएमएफ की एक रिपोर्ट है जिसका नाम है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट, जो कि October 2021 में आई थी। उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इंडियन इकोनॉमी जो है वो कितने परसेंट 2021 में कितने परसेंट तक ग्रो होने की पॉसिबिलिटी रखती, कितनी एक्सपेक्टेशन वहां पे बताई गई है। तो इंडियन इकोनॉमी के लिए आईएमएफ की वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक October 2021 की रिपोर्ट में बताया गया कि इंडिया की इकोनॉमी 9.5% तक ग्रो कर सकती है और 2022 के लिए यहाँ पे 8.5% बताया गया है और ये रिपोर्ट 12 October 2021 को रिलीज की गई थी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें बेसिकली यहाँ पे हेनलीज पासपोर्ट इंडेक्स के बारे में पूछा गया कि 2021 का हाल ही में रिलीज हेनलीज पासपोर्ट इंडेक्स में किस कंट्री का जो पासपोर्ट है वो सबसे ज्यादा पावरफुल है। तो रिसेंटली 2021 का जो हेनलीज पासपोर्ट इंडेक्स है उसको रिलीज किया गया था, जिसमें टोटल 192 कंट्रीज को रैंक किया गया था, जिसमें फर्स्ट पोजीशन पे सबसे मोस्ट पावरफुल जो पासपोर्ट है वो किसी कंट्री का है तो वो है जापान, जिसके बाद सेकंड नंबर पे सिंगापुर आता है। और इसमें यहाँ पे पिछले तीन सालों से जब से इसको रैंक किया जा रहा है तब से जो जापान है वो फर्स्ट पोजीशन पे है। और इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया की रैंक इस इंडेक्स में इस बार नाइन्टीथ पोजीशन पे है, जो कि पिछली बार की अगर हम बात करें तो 2020 में इंडिया की रैंक एटी फोर्थ पोजीशन पे थी और वहां से खिसक के अब नाइन्टीथ पोजीशन पे आ गई है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि ट्वेंटी सेकेंड बाईसवां जो Lal Bahadur Shastri national award for excellence है वो रिसेंटली किनको अवार्ड किया गया है। तो रिसेंटली जो एम्स दिल्ली है उसके डायरेक्टर हैं डॉक्टर रणदीप गुलेरिया, उनको twenty second Lal Bahadur Shastri national award for excellence जो है वो दिया गया है उनके पायनियर वर्क के लिए, उनका जो भी कंट्रीब्यूशन है मेडिसिन के फील्ड में या फिर पेंडेमिक की अवेयरनेस को बढ़ाने में, उस सब के लिए अवार्ड उनको दिया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि renewable energy country attractiveness index जो है जो 2021 में हाल ही में रिलीज किया गया है, जिसको टोटल वर्ल्ड की टॉप 40 जो मार्केट्स कंट्रीज हैं उन सब के लिए रिलीज किया जाता है। इसमें इंडिया की रैंकिंग किस पोजीशन पे थी? तो 2021 के इस रिलीज इंडेक्स में जो कि फिफ्टी एट्थ एडिशन था, इसमें इंडिया की रैंकिंग थर्ड पोजीशन पे थी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि रिसेंटली किस सिटी को डिमेंटिया फ्रेंडली सिटी डिक्लेयर किया गया है। तो हाल ही में 16 October 2021 को केरला के जो चीफ मिनिस्टर हैं मिस्टर पिनराई विजयन, उनके द्वारा एक dementia friendly district programme inaugurate किया गया था, जिस प्रोग्राम का नाम था उद्बोध। और उस प्रोग्राम को जब इनॉग्रेट किया गया था तो उसी टाइम पे जो कोची सिटी है उसको डिमेंटिया फ्रेंडली सिटी डिक्लेयर भी किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे ग्लोबल हंगर इंडेक्स के बारे में पूछा गया कि हाल ही में 2021 का जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स की रिपोर्ट है उसको रिलीज किया गया, जो टोटल 116 कंट्रीज के लिए रिलीज की गई। तो उसमें सबसे ज्यादा जो हंगर का लेवल है वो किस कंट्री में पाया गया, सबसे ज्यादा भुखमरी किस कंट्री में बताई गई, तो वो बताई गई है सोमालिया में, जिसका टोटल स्कोर 50.8 रहा है। वहीं पे अगर हम इंडिया की बात करें तो इस 116 कंट्रीज की रैंकिंग में इंडिया के जो रैंक थी वो 101 यानी कि 101वें नंबर पे है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे फिरोजपुर बायोमास पावर प्लांट के बारे में बात की जा रही है, जिसके द्वारा यहाँ पे जो पैडी स्टबल है उससे पावर जनरेट की गई थी। तो ये जो फिरोजपुर बायोमास पावर प्लांट है ये कहाँ पे लोकेटेड है, तो रिसेंटली एक बायोमास पावर प्लांट जो कि फिरोजपुर में लोकेटेड है, पंजाब के फिरोजपुर में ये प्लांट लोकेटेड है। इसके द्वारा यहाँ पे जो पैडी स्टबल है उस सब की हेल्प से इलेक्ट्रिसिटी या पावर को जनरेट किया गया था, जो जिसकी वजह से काफी ज्यादा न्यूज में रहा था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि ग्लासगो में जो अभी रिसेंटली कॉप 26 या फिर क्लाइमेट समिट जो हुई थी उस टाइम पे जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं ऑनरेबल नरेंद्र मोदी, उनके द्वारा बोला गया था कि इंडिया के द्वारा नेट जीरो कार्बन एमिशन जो है उसको अचीव किया जाएगा। तो उसको कब तक अचीव किया जाएगा ये यहाँ पे पूछा गया। तो फर्स्ट नवंबर 2021 को इस समिट के दौरान हमारे prime minister honourable Narendra Modi के द्वारा बोला गया था कि इंडिया के द्वारा 2070 यानी कि 2070 तक जो नेट जीरो कार्बन एमिशन का टारगेट है उसको अचीव किया जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि किस कंट्री के द्वारा हाल ही में जो कोविड पिल्स हैं या ओरल कोविड पिल्स जो हैं उन सबको अप्रूवल दिया गया है, जिससे कि वो वर्ल्ड की फर्स्ट कंट्री बनी है जिसके द्वारा ओरल पिल्स जो कि कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है उन सबको अप्रूव किया गया। तो रिसेंटली 4 नवंबर 2021 को यूनाइटेड किंगडम के द्वारा ये अप्रूवल दिया गया था और उसके बाद वो वर्ल्ड की फर्स्ट कंट्री बनी है जिसके द्वारा ओरल कोविड पिल्स जो है उन सबको अप्रूव किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि यूनेस्को की जो क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क है 2021 का, उसमें हाल ही में किस इंडियन सिटी को जोड़ा गया, किस इंडियन सिटी के द्वारा उसको ज्वाइन किया गया। तो 8 नवंबर 2021 को श्रीनगर के द्वारा जो यूनेस्को की क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क 2021 है उसमें ज्वाइन किया गया है। बेसिकली उसमें Crafts and folk arts की जो कैटेगरी है उसके अंदर श्रीनगर को यहाँ पे ज्वाइन किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि इंडिया की जो नेवल स्टाफ के चीफ है उसके नए चीफ के रूप में किन को अपॉइंट किया जाएगा। तो हाल ही में 9 नवंबर 2021 को मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा यह अनाउंसमेंट की गई कि वाइस एडमिरल आर हरि कुमार जो है उनके द्वारा next chief of naval staff या चीफ ऑफ इंडियन नेवी के रूप में पोस्ट संभाली जाएगी, चार्ज लिया जाएगा। उनसे पहले वहां पे उस पोस्ट पे एडमिरल करमबीर सिंह थे जो कि 30 नवंबर 2021 को रिटायर होंगे और उसके बाद में नए चीफ बनेंगे आर हरि कुमार। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि आईएसए यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है उसके 101st 101वें मेंबर के रूप में कौन सी कंट्री आई है। तो रिसेंटली 10 नवंबर 2021 को यूएसए के जो प्रेसिडेंट है मिस्टर जो बाइडन उनके द्वारा ये अनाउंसमेंट की गई थी कि यूएसए जो है वो इंटरनेशनल सोलर अलायंस का 101st मेंबर बनेगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे पूछा गया कि इंडिया के द्वारा जो एस फोर हंड्रेड के ट्रायम्फ हैं जो कि एयर डिफेंस सिस्टम है बेसिकली उसको किस कंट्री से रिसीव किया जा रहा है। तो रिसेंटली रशिया के द्वारा जो एस फोर हंड्रेड ट्रायम्फ की एयर डिफेंस सिस्टम है उसको इंडिया के सप्लाई के लिए स्टार्ट कर दिया गया। इसके रिगार्डिंग जो एग्रीमेंट था वो 2018 में साइन हुआ था और इसकी डिलीवरी अभी 2021 में हो रही है, जिसको कि यूएस सॉरी रसिया से इंडिया के लिए डिलीवर किया जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि इंडिया का जो फर्स्ट फूड म्यूजियम है उसको किस स्टेट में लॉन्च किया गया है। तो रिसेंटली एफसीआई यानी कि फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है उसके द्वारा इंडिया का फर्स्ट फूड म्यूजियम जो है उसको लॉन्च किया गया है तमिलनाडु में। तमिलनाडु में तो तंजावुर जगह है वहां पे इसको सेटअप किया जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया उत्तर प्रदेश का जो first anti air pollution tower है उसको किस सिटी में इनॉग्रेट किया गया। तो रिसेंटली 17 नवंबर 2021 को उत्तर प्रदेश का जो first air pollution control tower है उसको नोएडा सिटी में लॉन्च किया गया, इनॉग्रेट किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया यूनेस्को की जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है उसके लिए अभी रिसेंटली इंडिया को वापस से इलेक्ट किया गया है, री इलेक्ट किया गया है। तो इसको किस साल तक के लिए, कब तक के लिए री इलेक्ट किया गया है। तो रिसेंटली अभी यहाँ पे इंडिया को जो यूनाइटेड नेशंस की कल्चर एंड एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशन जिसको यूनेस्को बोलते हैं उसके एग्जीक्यूटिव बोर्ड्स के लिए इलेक्ट किया गया है और अगले चार साल के टेन्योर के लिए, टर्म के लिए इलेक्ट यहाँ पे किया गया जो कि 2021 से 25 तक चलेगी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। तो यही थे कुछ most important MCQs last three month यानी कि September, October और November 2021 से रिलेटेड। सो आज के लिए बस इतना ही। Hopefully you guys find it useful and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.